चलो जी, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा है जी, फोर, एमटीपी में आया हुआ है। हालांकि ये क्वेश्चन क्या पहले भी था? यस, ये क्वेश्चन आ गया है एमटीपी में मार्च 2021 का क्वेश्चन है। मेरे देखा जाए तो ये वैसे तो पहले का क्वेश्चन है और ये मैंने, अ, नहीं, अ, करवा भी रखा होगा या नहीं भी करवा रखा होगा बुक में, लेकिन ये क्वेश्चन पहले, अ, ओल्ड सिलेबस में money market operate, money market instrument में था। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट पूरा की पूरा चैप्टर उठाया गया और Security Valuation में ऐड कर दिया गया, जो मैंने अलग से आपको डिस्कस करवा रखा है। पर ये क्वेश्चन क्योंकि एग्जाम में भी आया हुआ और एमटीपी में भी आया हुआ है तो क्यों ना करवा दिया जाए। हालांकि जिन्होंने क्लास ले रखा है उन्होंने कर रखा हुआ है ये क्वेश्चन, मैं अच्छे से जानता हूँ। एक बार डिस्कशन हो जाए। क्या लिखा हुआ साहब देख ले। यस, लिखा bank A enter into a repo for 14 days with bank B in a 10% Government of India bonds 2028 at the rate 5% 65% for rupees 8 crores. Sir क्या क्या लिखा है पता नहीं, समझने की कोशिश करते हैं, आराम से समझते हैं। देखो जल्दबाजी होनी नहीं चाहिए ना आपको ना मुझे। क्या ये न्यू सिलेबस के लिए एप्लीकेबल है? 100%। कहाँ से है ये क्वेश्चन? Security Valuation में लास्ट टॉपिक डला हुआ है मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट। एमटीपी में भी क्वेश्चन आया है, एग्जाम में भी क्वेश्चन आया है, इसलिए मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ, समझना पड़ेगा। देखते हैं क्या है। ऐसा ऐसा ध्यान से समझना। एक बैंक है सर, बैंक का नाम क्या है? बैंक है। अब बैंक ए को पैसों की जरूरत है, ठीक है जी। अगर पैसों की जरूरत है तो किसी से उधार लेंगे, यस। पर उधार लेने का एक तरीका ये है कि मेरे पास कुछ सिक्योरिटी रखी हुई है, securities, government of India bonds. In securities को मैं बेच दूं, और बेचने कौन से ऑप्शन से? रेपो। रेपो का मतलब रीपर्चेस ऑप्शन। कि इन सिक्योरिटी को मैं दे दूं कुछ दिनों के लिए, पैसे ले लूं और फिर इन सिक्योरिटी को वापस खरीद लूंगा, पैसे वापस कर दूंगा विद इंटरेस्ट, दैट्स इट। यही तो है भाई, हमें करना क्या, हमें कुछ नहीं करना, इन सिक्योरिटी को देना है और फिर वापस परचेस करना। जब देंगे तो हमें पैसा उधार मिलेगा, तो हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा, उधार मिलेगा बोलो, ठीक है। यहाँ क्या चक्कर है जरा देखें।
बैंक ए ने एंटर किया इनटू ए रेपो फॉर किसके साथ? बैंक बी। चलो जी, और एक बैंक है और उस बैंक का नाम है बैंक बी। अल्टीमेटली सर हो क्या रहा है, सीधी सी बात है, हो कुछ नहीं रहा है, हम उधार लेने का सोच रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक ठीक। तो बदले में हमें क्या देना है? सिक्योरिटीज। कितने दिनों के लिए? 14 डेज के लिए। 14 डेज के लिए। नाम क्या दिख रहा है? 10%, 10% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स। सर ये इश्यू कब किए गए थे? कभी किए गए होंगे, उससे मुझे क्या? ठीक है, एज्यूमिंग that, अब काम की बात है, एज्यूमिंग that clean price, क्या ये क्लीन प्राइस और डर्टी प्राइस मैंने आपको पढ़ाया हुआ है? जी हाँ। कहाँ पढ़ाया था? Security valuation. It means clean price का मतलब जिसमें इंटरेस्ट नहीं जुड़ा हुआ है। It means जब ये सिक्योरिटीज पर इंटरेस्ट लग गए, मतलब 31 मार्च को, मान लो 31 मार्च को, या फिर जब भी ये सिक्योरिटी इश्यू हुई होगी तो कितने में इश्यू हुई होगी? 99.42 में हमने खरीदा होगा। अब बेटे खरीदा कब नहीं मालूम, लेकिन जब भी खरीदा था तब से अब तक का इंटरेस्ट भी तो इसमें जुड़ना चाहिए। हाँ, पर अगर इंटरेस्ट अभी नहीं जुड़ा है तो इसको हम बोल देंगे एक्स इंटरेस्ट बोला करते थे। हाल-, हालाँकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मैं इसको क्या बोल रहा हूँ? Clean price. और अगर एक्रूड इंटरेस्ट इसमें जोड़ देता हूं मैं, कम इंटरेस्ट, या इसको हम क्या बोलेंगे यहाँ फाइनेंस की लैंग्वेज में? डर्टी प्राइस। तो वो क्या है? बोले क्लीन प्राइस। क्लीन प्राइस मतलब बोले अभी इसमें इंटरेस्ट नहीं जुड़ा हुआ है, और क्लीन प्राइस कितना है? 99.42। इनिशियल मार्जिन 2% है, वो बाद में डिस्कस करूंगा। और बोले कितने दिन का इंटरेस्ट है? बोले दो सौ बासठ दिन हो चुके हैं। It mean जब मैंने ये सिक्योरिटी परचेज किया था 99.42 रुपीज में, 100 रुपए का एक शेयर मान लो, तब उसका प्राइस कितना था? 99.42। तब से लेकर अभी कितने दिन हो चुके हैं? 262 डेज हो चुके हैं। तो भाई वो वाला इंटरेस्ट अगर मैं इसमें जोड़ दूं तो वो जो प्राइस बनेगी उसको बोला जाता है डर्टी प्राइस। ठीक है, आपको क्या निकालना? सबसे पहले तो डर्टी प्राइस निकालना। सर इंटरेस्ट कितना है? भाई बॉन्ड्स का नाम क्या है? सर 10%, तो इंटरेस्ट कितना जुड़ेगा? 10%। किसका इंटरेस्ट? कभी भी किस पे? फेस वैल्यू पे। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स का फेस सर 99.42 पर इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा कि बेकार की बात है, 100 रुपए फेस वैल्यू एज्यूम करना, इसमें दिया है कि नहीं दिया। तो सबसे पहले क्या निकाले सर? सबसे पहले निकालते हैं डर्टी प्राइस।
वो कैसे निकलेगा? खरीदा था रुपीज 99.42 प्लस इंटरेस्ट लगेगा सौ रुपए का, टेन परसेंट गवर्नमेंट, और कितने दिन का 262 डिवाइडेड बाय 365 डेज करना चाहिए, लेकिन बोला 360 दिन लेना, तो डिवाइडेड बाय 360। क्या कैलकुलेटर चलाना आता है आपको? हाँ बोलो हाँ। दस into two sixty two divided by three sixty plus ninety nine point four two, तो सर ये आ गया rupees one zero six point six nine seven, तो सेवन जीरो ले लूँ, राउंडेड ऑफ इसने भी किया है क्या, one zero six point seven zero चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सर जब कभी भी आपने खरीदा होगा 99.42 में, उससे मतलब नहीं है। इस सिक्योरिटी की मेरी नज़रों में आज कीमत, जब खरीदा था दो सौ बासठ दिन पहले तो वैल्यू थी 99.42, आज कितनी हो गई है? आज इसकी वैल्यू हो गई है, क्योंकि इसको अगर मैं बेचता हूं, सोचो ना यार, डिबेंचर तो खूब किया है आपने, इसको मैं अगर आज बेचता हूं तो भाई सामने वाले पर्सन से मैं कम से कम एक सौ छह रुपये सत्तर पैसे वसूल करूंगा। It means 99.42 इसका तो वसूल करूंगा ही करूंगा, साथ में इंटरेस्ट भी तो वसूल करूंगा। It means मेरी नजरों से देखो तो इसकी वैल्यू आज एक सौ छह रुपये सत्तर पैसे। यहां तक ठीक है? हाँ। कितना रुपए हमें चाहिए? हमें आठ करोड़ की बॉन्ड्स रखे हमारे पास, आठ करोड़ फेस वैल्यू है, तो इसकी एक्चुअल में वैल्यू कितनी है यार? वैल्यू निकालते हैं बेटे, अब ध्यान से समझना। मेरे पास जितने भी बॉन्ड्स रखे हुए हैं टोटल आठ करोड़, तो उसकी एक्चुअल में आज वैल्यू कितनी है? तो आज वैल्यू निकाल लेते हैं। क्या निकालूं? आठ करोड़ को आठ सौ लाख बोल दें, डिवाइडेड बाय सौ फेस वैल्यू, लेकिन आज वैल्यू कितनी है? One zero six point seven zero. तो आज वैल्यू है रुपीस इसकी eight five three six zero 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 zero, ठीक, आठ करोड़ तिरपन लाख साठ हजार आज इसकी ये वैल्यू है। यहाँ तक कोई समस्या है क्या? बोलो नहीं। It means sir जो बॉन्ड्स रखे हैं उस पे आप उसकी वैल्यू कितनी है?
इतनी eight crore fifty three lakh sixty thousand. It mean sir जब आप इसको दोगे बैंक बी को, बाद में भले खरीद लेना, जब बैंक बी को दोगे तो आपको उधार कितना मिलेगा? सर हमें तो इतना उधार मिलना आना चाहिए, लेकिन बेटे इतना उधार नहीं दिया जाएगा भाई, कल को कोई समस्या हो तो मार्जिन काट के, बोले थोड़ा तो मार्जिन, मार्जिन काट के उधार दिया जाएगा। It mean जितनी इसकी वैल्यू पूरा नहीं, बोले उधारी तो देना तो मार्जिन काट कर, और मार्जिन कितना परसेंट, बोले दो परसेंट मार्जिन काट के, मतलब इसका जितना Security Valuation है उसका पूरा पैसा नहीं मिलेगा हमको, उसका 98% ही मिलेगा। तो इनटू क्या कर देते हैं, इनटू 98%, तो हमें उधार कितना मिल पाएगा देख लेते हैं। हमें मिलेगा उधार रुपीस eight three six fifty two eight hundred. कितने परसेंट पे उधार मिलेगा ये है बेटे, हमें मिलेगा एट द रेट 5.60% पे, और कितने दिनों के लिए, 14 डेज के लिए। तो सर जी हमें रीपेमेंट कितना करना पड़ेगा, हमें वापस कितना करना पड़ेगा, समझदार हो विथ इंटरेस्ट, पैसे वापस करना तो विथ इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना जरा देख लेते हैं, इंटरेस्ट कितना, eight three six five two eight hundred into five point six five है, six five, six five percent into fourteen divided by three sixty. तो सर इंटरेस्ट है one eight three eight zero, one eight three eight zero three four ले लेता हूँ, plus eight three six five two eight double zero. तो टोटल हमें रिपेमेंट करना पड़ेगा, total rupees eight three eight three six six zero three. यही पूछा है कि रिपेमेंट कितना करोगे मैच्योरिटी पर, ठीक। एक बार आंसर तो भी चेक कर लो, eight three eight three six six zero, eight three eight three six six zero four है, चलेगा। तो अगर मैं आ, सीधी सी बात बोलूं कि क्वेश्चन पढ़ने में बड़ी समस्या है, समझ में नहीं आ रहा कि बोल क्या रहा, लेकिन अगर ध्यान से देखो तो कुछ है नहीं है भैया, बिल्कुल टाइम पास कर रहा है। पूछ रहा है इतना लोन लेंगे 5.65 पे 14 डेज बाद, तो बताओ वापस कितना करेंगे, हो गया बात। फिर हम ये सिक्योरिटी क्या करेंगे, पहले दिए थे वापस परचेस कर लेंगे, और जो विथ इंटरेस्ट है वो पैसा दे देंगे, उस दिन सिक्योरिटी की जो वैल्यू होगी वो दे देंगे, खत्म बात। ठीक है जी। तो ये क्वेश्चन था। और सुनो इसी के जैसा है ये क्वेश्चन नंबर 4 है ना, आप अपनी शीट में देखोगे तो क्वेश्चन नंबर 10, यही क्वेश्चन है जो एग्जाम में आया है, वो आप कर लोगे, होमवर्क है, सॉल्यूशन तो आपके पास है, ठीक है। It means आज की डेट कौन सी है, अगर मैं कहूँ आज की डे-, डेट फेब चल रहा है, ट्वेंटी फाइव के आसपास है, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव, तो तब अभी तक का जो भी अपडेट हो रहा है, जितने भी क्वेश्चंस नए आए होंगे, सब कुछ आपको इसी इन्हीं लेक्चर्स में मिल जाएगा, ठीक है। आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना, जितना करवा रहा हूँ उतना करना। तो चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यस, बिल्कुल नए नए क्वेश्चन से मजा आ जाएगा। चलते नेक्स्ट पे।